नमस्कार दोस्तों इंडिया स्टाइक्स चैनल पूर आपका स्वागत है तो इस वडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक की जिसको सुनकर संबहुता आपको यह लग सकता है कि नॉर्मली इस चैनल के उपर हम लोग जियोकलिटिक्स के उपर या फिर डिफेंस के उपर या फिर सनातन के उपर बात करते हैं तो फिर आज यह पर्टिक्लर टॉपिक जो कि एक डॉमेस्टिक इशू की तरह प्रोजेक्ट किया जा रहा है या फिर हम लोगों के दिमाग में उपर कि यह एक डॉमेस्टिक इशू कि तरह ऊबर कर आ रहा है उसको क्यूं डिसकस करने हैं जब हम डिटेल्स में जाएंगे तब आपको समझ में आएगा यह बारत में इंटर्फियर करने के ऐसे लोगो का उपयोग किया जा जाने के लिए भारत बचाने यह जो particular topic है यह है demographic change इसमें कुछ ऐसी चीज़े हम लोग discuss करने वाले हैं कुछ ऐसे पहलों कुछ ऐसे फैसे इसके discuss करने वाले हैं जो संभवगर जाधातर लोगों के दिमाग नहीं आया होगा शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्ट्राइब करें ब लाते रहे हैं तो आइए शुरू करते हैं तो बात करें अगर demographic change तो रोज ही mainstream media में YouTube पर और अलग-अलग social media पर भी यह बात है उठाई जाते हैं कि भारत के अलग-अलग हिस्तों में से कुछ बांगलादेशी पकड़े गए हैं कुछ रोहिंग यास पकड़े गए हैं कई-कई जगा उपर अब यह मुहीम भी चेड़ गई है कि उन areas में से जो भी रोहिंग यास है या बांगलादेशी हैं वे लोग जो जुकी जुपरी बन बात करें अगर डेटा की तो गवर्मेंट के पास से अभी ऐसा कोई भी डेटा नहीं आया है जिसमें ये बताया जा सके कि पूरे भारत ऐसे कितने इल्लीगल बांगलादेशी और रहते हैं जी हां कोई भी ऐसा गवर्मेंट डेटा नहीं है लेकिन यहां पर हम लोग 10 सप्ट बांगलादेशी रह रहे हैं जी है पांधा मिल्ययन यानि कि देर करोड इल्लीगल बांगलादेशी माइगरी हारत में हाल में रहे हैं इस प्रगार कानुमन लगाया गया है और फिरसे एक बार ये जो पर्टिक्लर रिपोर्ट है फर्सपोस्ट की यह ज़ादा दूर की नह सिर्फ देड करोड तो बांगलादेश ही है और उसके अलावा अगर रोहियास की बात की जाए तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि तकरीबन पचास लाग होई यह भारत में रहते हैं लेकिन अगर रियालिस्टिक फिगर्स देखे जाएं तो उनकी जो संख्या है वो तकरीबन 10 से 20 लाग के बीच में हो सकती है तो अगर इनका इन टोटल मिलाया जाए तो तकरीबन एक करोड़ साथ लाग जितने इंडीगल इमिगरंस भारत में हाल में रह रहे हैं अब आप सोच रहे होंगे कि ये सिर्फ इनिगल इमिगरंस हैं इनके पास कोई डीटेल्स नहीं होगी कोई आईडी नहीं होगा तो फिर ये हम लोगों के लिए किस तरह से कत्रा बन सकेंगे इनका एक जो पर्टिक्लर रुप्योग है वो रायर्स के समय होता है जब इन लो को ब्रेन वाश करके कि रखा जाता है और साथ ही पैसा देकर इन लोग को तयार किया जाता है ताकि जब भी भारत में पूरे भारत में किसी भी जगा पर उपद्रव करना होता है उस समय इन लोगों को वहां शिफ्ट किया जाता है तो इस प्रकार से भारत में जो भी रायर होते हैं उस समय इस प्रकार के जो देर करोड जितने illegal लोग रहते हैं उनको mobilize किया जा सकता है और उन लोगों को वहाँ एक स्ट्रीट पावर के तौट पर project करके उस state की और पूरे भारत की जो सरकार है जो central government है या state government है उनको pressure में लाया जा सकता है और उस particular region के जो भी लोग है उन लोग को दबाव में लाया जा सकता है उन लोग के उपर हमले भी हो सकते हैं इस प्रकार की गतना है और यह भी बता जा रहा है कि वहाँ पर भी बंगलादेशी illegal immigrants का और हो ही है illegal immigrants का involvement था तो उसी तरह से यह जो पर्टिकलर illegal immigrants भारत में रह रहे हैं तो एक हो गया इनका यह पर्टिकलर उपयोग जिसमें उन लोग को उपद्रो मचाने के लिए अलग अलग जगाहों पर मोबिलाइस किया जा सकता है अलग अलग जगाहों पर बेजा जा सकता है चाहे वो साउथ में हो इस्ट में हो वेस्ट में हो नॉर्थ में हो सेंट्रल रीजिन में हो कहीं पर ठेक यह हो गया दूसरा और बहुत ही critical scenario जो create होता है वो तब होता है जब कल एक report आई Times now नव भारत जहांपर राजस्तान में एक MLA है बाल मुकंदाचारिय जी उन्होंने एक particular shop पर raid की और वहां पर जाकर यह बताया कि उस सगह से पूरे भारत के लिए illegal आधार card और voter ID बनाया जाते हैं अगर आपने वो particular report नहीं देखी है तो हमारे WhatsApp चैनल पर भी है तो आप जाकर देख सकते हैं यूट्यूब पर भी आपको मिल जाएगी खास करके टाइमसनाओ के पेज पर बाल मुकंदाचारिय जी का नाम लिखेंगे तो शायद उसमें भी आपको मिल जाएगी तो उन्होंने जाकर यह particular जो रैकेट है जो राजस्तान के एक सिटी में चल रहा है उसको एक्सपोस किय और यह बताया कि वहां से पूरे भारत के लिए illegal आधार कार्ड और वोटर आईडी जाते हैं जब वहां पर reporting चल रहा था recording चल रहा था उसी समय वो जो particular लुकांदार उसके फोन पर एक कॉल भी आता है जो यह बताता है कि यह जो particular बाबा है वो क्या बखवास कर रहा है और अगर यह कुछ पूछ थें तो यह बता देना कि हमारे वहां पर नहीं होता है दूसरी किसी जगापर होता है तो इस तरह से उसको वहां से हटा देना उसको वहां से भगादेना तो ये भी वहाँ पर उस particular reporting में record हो गया था 9 भारत टाइम्स की उस particular report तो अगर आपने वो particular report नहीं रेखी तो वो जाकर जरूर रेगे ताकि ये जो particular illegal बांग्रादेशी और रोहिंग आपारत में गुस रहे हैं वे लोग किस तरह से fake आजारकार और fake order ID बनाकर घारत सरकार के जो भी लाव हैं जो दिये जाते हैं जो मध्यमवर्ग वालों को या फिर lower middle class वालों को lower class वालों को जो भी benefits दिये जा रहे हैं उन benefits पर ये हम लोग के पास से किस तरह से हथ्यार है तो उसी प्रकार से ये जो particular एक पूरा racket चल रहा है जहां पर illegal आदारगार voter ID बनाकर उन लो में चेज होती जा रहे हैं अब ऐसे जो particular लोग हैं उनका उप्योग तीस और बहुत ही critical बहुत ही dangerous उप्योग दिया जाते हैं और किया जा रहा है कई सारी जगह ओपर वोग हो रहा है elections के दौरा एसे जो illegal migrants हैं उनका fake आदार कार्ड फर्जी आदार कार्ड और उन लोग के voter लिग बताया जाता है अलग-अलग cities का जहां पर किसी खास व्रक्ति को सक्ता में लाना हो तो ऐसी जगहों का अजार काड़न लोग बनता है इन यूज बलक और बाद में उन लोग को पूरा mobilize किया जाता है ऐसी जगहों पर और वे लोग वहां जाकर वोगिंग करते हैं पैस लोग तो देश को बेशना चाहते हैं अपने स्ट्राज्य को बेशना चाहते हैं जो अपने राज्य को अपने शेहर को पूरा ही बैकरप कर पूर तो कि इस प्रकार से ऐसे जो illegal immigrants भारत में दूसे हैं बांगलादेशी हों या रोहीं गया उन लोग के अलग-अलग उप्यों किये जाते हैं ताकि भारत में उन्माद फैलाया जा सके भारत को constantly unstable रखा जा सके और साथ ही में भारत सरकार के जो भी benefits हैं वो वे लोग हत्या सके हमको जो benefits मिलने चाहिए वो वे लोग हत्या सके और साथ ही अगर regime change करना हो तो उन लोगों को mobilize भी किया जा सके अब यह अगर जो पूरा ग्रियेट होता है, यह जो पटिकुलाद लोग है, अगर रुहीं यांकी पटिकुलाद बात करें, तो फिर भी यह समझ में आता है, तो वो जहाँ से आते हैं, तो आगाएं स्टेट, म्यानमार का, वहां से आरा का नार्मी ने, इन लोग मार मार के भगाया था इनक धिर भी कई सारे उतने से लोगों को यहां पर भारत बेजा जा रहा है और साथ ही बांगलादेश और पाकिस्तान के थूप ऐसे एक्टिविटीज करवाएं ऐसे लोगों को एक्टिवेट करें ऐसे groups को activate करें, ऐसे भारत में रहरे sleeper cells को activate करें, ताकि भारत में तुल्गा रजीम चाहिए हो, भारत में सत्ता परिवर्तन हो, और उन लोगों का जो puppet है, उनकी जो कत्वत लिया है, वो ultimately आकर सत्ता में बैठें. Fortunately, भारत में 100 करोड हिंदों हैं, और कई सारे ऐसे अन्यधम के लोग हैं, तो यह चाहते हैं कि भारत सुरक्षित रहे, भारत स्टेबल रहे, भारत आगे बढ़ता रहे, तो उनी की वज़ए से आज भी भारत सुरक्षित है, आज भी भारत में ऐसे लोग नेता बनकर बैटे ह हैं, तो अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं, कुछ करना हैं, लेकिन ये जो संख्या है, उसका अगर एक अलग परस्पेक्टिव देखें, ये जो 1.5 करोड की संख्या बताई गई है, उस पोस्पोस के रिपोर्ट में, उसका अगर एक अलग परस्पेक्टिव ल होती है तो उसी के चल्ड ये अगर देर करोंगे संख्याले तो ये दो से तीन मेट्रो सिटीज जितनी जन संख्या हो जाए तो समझने जे कि ये लोग कितना बड़ा इंपक्त क्रियेट कर सकते हैं किसी भी पर्टिकलर रीजन में जिस तरह से वो लोग हाल में जम्मो कश्मीर में कर रहे हैं जिस तरह से रिपोर्ट आ रही हैं दिल्ली में भी बता जा रहा है कि कहीं सारी असी जगह है जहां पर जुगी जोपरियों पर ऐसे बांगलादेशी और रोहिंग याओं को रखा जा रहा है उसी प्रकार से वेस्ट बैंगल भी है और पुछ नौधीस के स्टेप्स भी है जिनकी डेमोग्राफी चेंज करने की अक्टिविटी काफी सालों से चल रही है इसके उकर हैमन दबिश्वत सर्मा आसाम के जो सीम है वो भी कॉंस्ट नजर बनाये हुए हैं और उसके उपर कॉंस्टंटली वर्क कर रहे हैं साथ ही में बाहर आकर बयान भी दे रहे हैं ताकि लोगों को भारत के लोगों को भी पता चले कि किस प्रकार की गतिविदिया भारत के उस पर्टिगलर भूब आप में हो रहे हैं हमको और तो जो काज़ नहीं दिखाएंगे क्या वो बंगलादेश जाएंगे चुनावी मुत्ता होगा देखे आ एनरसी होगा जिसका नाम एनरसी में नहीं आएगा उनको हम लोग बंगलादेश तक ठकका मार मार के हमको भगाना परेगा यही हमारा नीती होगा पहले सब को एनरसी बनने का समय सब लोगों को अपना पक्स राखने का सुभीधा मिलेगा कानूनन पूरा कर जतना भी प्रोसेस करना है सब प्रोसेस किया जाएगा अंत में अगर आप अपने आपको प्रूव नहीं कर सकते हो कि मैं भारत का नागरी हूँ तब आपको कानून का रस् किया हूँ अभी हम सुप्रीम कोर्ट से और रिक्वेस किया हूँ को कि हमको और एक बार करने लिजिए सिमान में हमको और 20% सेंपल से करने लिजिए पहला सरन में हमने सोधा लाख लोगों को अइडेंटिफाई किया जो प्रठम दिश्ती में भारतिया नागरी नहीं है सोधा लाख और पुनहरा लाख का बीच में है अब वो जो पर्टिकुलर रीजिन है भारत का नौट इस्ट का जिनको सेरें सिस्टर भी का जाता है वो जो साथ स्टेट्स हैं उनको भारत से अलग करने कि एक अलग मुहीम चल रही है अगर आप बांगलादेशियों के कई सा सिस्टर स्टेट्स है तो नौट इस्ट के स्टेट्स उसको वे लोग पूरा बांगलादेश में लेने की बात कर रहे हैं वो होगा नहीं यह उनका दीवास वक्न है यह उनका पाइप द्रीम है वो होने वाला नहीं है क्योंकि भारत की संदार भारत की एजन्सीज और सिक्य Organizations को counter करने में जो लोग ये चाहते हैं कि भारत के और भी टुकडे हों और भारत और भी छोटा बनता जाए और भी सिकुरता जाए तो उसी के सामने वे लोग भी लड़ रहे हैं at state level as well as at the central level क्योंकि central government में से भी ऐसी activities हो रही हैं कि वो जो north east के states हैं उसमें जो separatist groups से उनको दीरे-दीरे करके समझा करें में स्ट्रीम में वापस दोड़ा जा रहा है इसके बार में भी कई सारे वीडियोज हमने अगर आपने नहीं देखें तो recently एक बारवा जो इस प्रकार का agreement हुआ है उसके उपर भी हमने वीडियो बनाया था नीशे description में उसका link दे देंगे ताकि आप जाकर देख सके तो इस प्रकार की activity भारत की सहदा के द्वारा भी constantly की जा रही है तो इसी प्रकार भारत को तोड़ने की गोशेश constantly चालू है पहले सिर्फ पाकिस्तान करता था जिसमें वो जम्मू कश्मीर तो तोड़ना चाहता था लेकिन अब बांगलादेश भी उसमें involved हो गया है या फिर कहें इस पाकिस्तान भी उसमें involved हो गया है और भारत का जो अल्रेडी पट रूखी लेकिन भारत सरकार भारत की एजन्सी इंटेलिजेंस एजन्सी और साथ ही इंडियन आर्मी और जो भी इंडियन आर्म फोर्सेस वो इतनी सक्षन है कि वे लोगों ऐसे उपद रग्लों को और ऐसे आतंकवादी मानसिक्ता वाले लोगों को पटका पर उन डोगों को वहीं पर तबाह करें तो आने वाले समय में देखना होगा कि इस तरह से डेवल्प्रेट होते हैं लेकिन ये जो पर्डिकुलर डेमोग्राफिक चेंज का मामला है उसको सरा भी लाइकली ना ले हम लोगों को भारत के आम नागरिगों को कॉंस्टन्ली च जबुवत है कि क्या मालदा में उतनी पॉपलेशन एक्चुली थी कि इतनी सारी महिला है और इतने सारे फैमली सडनली डिल्ली में आकर रह रहे हैं और क्या मालदा में हाल में उतनी पॉपलेशन है या फिर उतना पॉपलेशन चेंज हुआ है जिस अनुपास से यहां पर म रहना होगा, सबी को चोकरना रहना होगा, ऐसे कोई भी संदिक जिवर्दक्री मालूम पड़े, तो तूरंथ ही उसकी information, जो भी concerned agencies हैं या फिर पुलीस है, उन लोगों को तूरंथ ही जाके दे, ताकि ऐसे लोगों को, ऐसे sleeper, sales को भारत से बाहर किया जा सके, उन लोगों के कड़ी से कड़ी कारवाई समय रहते हैं हो सके, ताकि हमारा और आपका पविष्ट, हमारे बच्चों का पविष्ट सुर्फ रह सके, आप क्या सोचते हैं इसके बार में यह हमारे साथ कॉमन में ज़रूख साजा करें, demographic change और जो geopolitics है, उसके बीच में जो connection है, उसको क्या आ यह भी हमें कावन में दटा है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करना ना पूलें और बैल आइकन दबाएं ताकि आपको रेगिलर नोटिफिकेशन्स मिलते रहें, मिलेंगे अगली कबर में, तब तक के लिए, जय हिंद हर हर्मादे! प्रिवार व़ब में झांग